Astrology Simpliyfied में आपका स्वागत है। आज हम चर्चा करेंगे कि जो जातक और जातिका अपने बच्चों की कुंडली में ये देखना चाहते हैं कि उसमें शिक्षा में अवरोध प्राप्त होंगे या नहीं, ऐसे कौन से योग बने हैं जिससे शिक्षा में अवरोध हो सकते हैं, उसको सरल तरीके से जानने की कोशिश करेंगे तथा साथ साथ में यह भी देखेंगे कि क्या सरल उपाय उसके किए जा सकते हैं जिससे शिक्षा प्राप्ति में जो भी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, जब भी दशा अंतर्दशाओं में आ रही है, तो उसको उनके मंत्रों के द्वारा या उपायों के द्वारा किस तरह से शांत किया जा सकता है, इसकी संक्षिप्त जानकारी देने का हम प्रयास करेंगे। तो सर्वप्रथम जो भी जातक और जातिका अपने बच्चों की कुंडलियों को खोले और देखें कि सर्वप्रथम तो उनका लग्न अच्छा मजबूत होना चाहिए। अगर लग्न मजबूत नहीं है, लग्न आपका छठे आठे 12 भाव में बैठा हुआ है तथा वो अस्त है, वक्री है, तो सुप्रभाव में नहीं है, तो वैसे ही आपकी क्षमता में कमी आ जाएगी। इसके बाद आपको देखिए कि जो प्रारंभिक शिक्षा होती है वो दूसरे भाव से देखते हैं, दूसरे भाव के स्वामी से देखते हैं। अगर आपका दूसरे भाव का स्वामी की स्थिति अच्छी नहीं है, कुंडली में 6, 8, 12 में है, तो वो अवरोध पैदा करेगा और बचपन से ही उसमें प्रॉब्लम आएगी। चौथा भाव जो है आपकी हायर सेकेंडरी तक का एजुकेशन का है। अगर चौथे भाव का स्वामी 6, 8, 12 में चला जाता है और पापी ग्रह सूर्य राहु केतु मंगल के प्रभाव में आता है, तो वो भी एक आपके यहाँ जो परीक्षा जो भी आपकी तैयारी है हायर सेकेंडरी तक की, वो अवरोध होगी और उसमें प्रॉब्लम उत्पन्न होंगे। ऐसे ही हम देखते हैं कि पंचम भाव का जो स्वामी है और जो पंचम भाव के कारक है, इसका कारक जो है गुरु ग्रह है और बुद्धि का कारक सरस्वती कारक बुध ग्रह है। तो अगर गुरु ग्रह, बुध ग्रह, पंचम भाव का स्वामी, तो आपका ये जो आप एग्जाम परीक्षाएं दे रहे हैं, अगर आप मास्टर डिग्री के लिए, तो मास्टर डिग्री को यहाँ तक देखा जाता है पंचम भाव से। तो इस तरह से अगर ये प्रभावित हो रहा है, जैसा पंचम भाव का स्वामी 6, 8, 12 चला गया हो, या वो पंचम भाव का स्वामी किसी राहु केतु या पापी ग्रहों के प्रभाव में हो, तो और सूर्य भी और बुध भी छठे में हो, आठवें 12 भाव में चले जाते हैं और उन पर भी अगर इस तरह के पाप ग्रहों के प्रभाव होते हैं, तो आप मान चले कि आपका जो मास्टर डिग्री जो आप कर रहे हैं उसमें आपको प्रॉब्लम आएगी और उसके कारण आप वो आप प्राप्त नहीं करेंगे, अवरोध प्राप्त होंगे। और इस तरह मन का कारक चंद्रमा भी है, चंद्रमा भी अगर जैसे यहाँ राहु केतु के प्रभाव में आ रहा है तो वो भी अच्छी स्थिति में नहीं है, तो इस तरह से मन भी आपका नहीं लगा रहेगा और इस तरह का प्रॉब्लम आ सकता है। तो आपको देखना चाहिए कि किस तरह से आप जब दशाएं अंतर्दशाएं चले, जैसे मैंने बताया कि जैसे लग्नों को मजबूत करने के लिए मुख्य ग्रह आपको जैसे यहाँ बुध बनता है तो आपका भी जो लग्न है उसको मजबूत करने के लिए आप उसके मंत्रों के जाप कीजिए, 108 बार कीजिए, प्रतिदिन कीजिए। इसके बाद में अगर प्रारंभिक शिक्षा में प्रॉब्लम आ रही है तो जो भी दूसरे भाव का स्वामी बनता है उसके मंत्रों के जाप करना चाहिए तथा माता पिता का आशीर्वाद लेना चाहिए। जब भी आप हायर सेकेंडरी के उसमें है, जैसे यहाँ वो जो बुध उसका स्वामी बनता है और वो जैसे यहाँ पे 8-12 भाव में बैठा हुआ है और यहाँ शनि का उस पर प्रभाव आ रहा है या कुछ भी राहु केतु का आपकी कुंडली में प्रभाव आ रहा है, तो आपको क्या करना है, उस बुध के मंत्रों के जाप कीजिए। जो भी चौथे भाव का स्वामी है उसके मंत्रों के जाप कीजिए, 108 बार कीजिए, प्रतिदिन कीजिए। और ये माता का घर है, माता का आशीर्वाद लीजिए, माता जी से चांदी लीजिए, चांदी पहनिए, चांदी पहनने से और उनके आशीर्वाद लेने से वो मजबूत होगा और उनके मंत्रों के जाप कीजिए। ऐसे ही पंचम भाव में जैसे यहाँ शुक्र बैठा है वो भी छठे 12 भाव में बैठा है, वो भी आपकी कुंडली में 6, 8, 12 में हो। पंचम भाव पे भी राहु का प्रभाव है और यहाँ चंद्रमा भी प्रभावित है, बृहस्पति भी अच्छी स्थिति में, शुक्र भी अच्छी स्थिति में नहीं है। आपकी कुंडली में भी अगर बृहस्पति शुक्र ये बृहस्पति और बुध अगर वो पाप प्रभाव में है, पंचम भाव का स्वामी पाप प्रभाव में है और 6, 8, 12 में है, वक्री है, नीच है, तो आपको उसके पंचम भाव के जो भी स्वामी बनता है वो आपके इष्ट देव भी है, तो आपको उसकी आराधना करनी चाहिए। यहाँ दुर्गा जी की आराधना कीजिए, सरस्वती जी की आराधना कीजिए जो शिक्षा की देवी है। और इस तरह से जो भी ग्रह प्रभावित हो रहे हैं, बुध और बृहस्पति के लिए, बुध के लिए गणेश जी की आराधना करना चाहिए, बृहस्पति के लिए अपने बड़ों का आशीर्वाद लेना चाहिए। जब भी आप एग्जाम वगैरह के लिए जाएं तो आपको पीपल के वृक्ष पर जल चढ़ाना चाहिए तथा पिता बड़े लोगों का, बुजुर्गों का आशीर्वाद लेना चाहिए। तो इस तरह से जो भी अवरोध के कारण बन रहे हैं उनको उनके मंत्रों के जाप कीजिए। उनके मंत्रों के जितने भी जाप करेंगे वो करेंगे। और जो भी बुध ग्रह गणेश जी की आराधना करने से वो बुध ग्रह के शांत होते हैं। गुरु के लिए गुरु के मंत्रों के चाहिए, अपने गुरु के आशीर्वाद लीजिए, गुरु की सहायता लीजिए तो गुरु ग्रह अच्छा हो जाएगा। और जो भी पंचम भाव का स्वामी बनता है उसके आराधना करना चाहिए, हनुमान जी की आराधना करनी चाहिए। सूर्य अगर प्रभावित हो रहा है तो सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए, सूर्य के मंत्रों के जाप करना चाहिए, गायत्री मंत्र का जाप करना चाहिए। तो इस तरह से उपाय करते हुए आप जो है चंद्रमा को मजबूत करने के लिए चंद्र के मंत्रों के जाप कीजिए।
और जो भी ग्रह उनको प्रभावित कर रहा है, राहु केतु, उसके भी मंत्रों के जाप कर सकते हैं। तो जब भी दशाएं अंतर्दशाएं जिन भावों के स्वामी की चल रही है उनके मंत्रों के जाप जरूर कीजिए। तथा मैं आपको जनरल में हर एक दिन आपको सूर्य उदय में जल्दी उठ के सूर्य को जल चढ़ाना चाहिए तथा आपको बुध को ठीक करने के लिए मॉर्निंग वॉक भी करना चाहिए। शुरू में भी 10-15 मिनट रहना चाहिए तथा बुध के लिए जो भी उपाय आपसे बन सके वो ज़रूर कीजिए। और आपका प्रतिदिन आपको घर में जो भी है आपका जो टेबल है वहाँ पे आपका जो भी पढ़ाई का टेबल है वो आपकी ईस्ट में होना चाहिए, नॉर्थ में आपका मुंह होना चाहिए। जब भी आप पढ़ाई पे बैठे तो आपका नॉर्थ, नॉर्थ ईस्ट पूरी तरह मुंह होना चाहिए। वहाँ पे पानी का गिलास रखिए और मन को शांत करने के लिए चंद्रमा शांत होगा पानी पीते रहना चाहिए। तथा अपने इष्ट की वहाँ पे फोटो लगाना चाहिए, जैसा सरस्वती जी की फोटो लगाएं, गणेश जी की प्रार्थना लगाएं, हनुमान चालीसा का मंत्रों के हनुमान चालीसा का पाठ करना चाहिए, हनुमान जी की आराधना करना चाहिए। और अपने सुबह जब भी आप उठे, सुबह शाम को जब भी आप अपनी प्रार्थना करते हैं मंदिर में तो वहाँ पे कपूर ज़रूर जलाइए, जिससे कि निगेटिविटी कम हो और आपके जो भी पढ़ाई का टेबल है वो क्लीन हो, साफ हो। जो पढ़ना है वही किताबें रखें, बाकी किताबों को अलग रखिए। और जो रूम है वो भी अच्छी तरह होना चाहिए, नॉर्थ ईस्ट वगैरह सब अच्छा साफ और सुंदर होना चाहिए। और इस तरह से आप छोटे छोटे उपायों के द्वारा और जो भी ग्रहों की दशाएं हैं उनके उपायों के द्वारा आप अपने ग्रहों को मजबूत कीजिए और अच्छे ज्योतिषी से अपने कंसल्टेंसी लेके उनसे बताइए और वो आपको उपाय और भी बताएंगे। जो आप करेंगे तो आपको और भी सहायता प्राप्त होगी। आपको हमारे ऐसे कंसल्टेंसी प्राप्त करना है, अपॉइंटमेंट करना है, परामर्श करना है तो आप परामर्श का फ़ोन के द्वारा कर सकते हैं। आपको हमारी चैनल अच्छी लगी तो Astrology Simpliyfied को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। आपने हमारा वीडियो देखा उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद।